इस कहानी की शुरुआत में हमें दिखाया जाता है कि वाइड इसनेक पिंकी और गेन इसनेक शिंकी जिंग शांग टेमपल पर अटेक कर रहे होते हैं क्योंकि उस टेमपल के मास्टर ने बंटी को अपने वश में कर लिया था क्योंकि उन्हें पता चल गया था कि बंटी और एक दूसरे से प्यार करते थे और वो नहीं चाहते थे कि शेतान और इंसान का मिलन हो क्योंकि उनका काम धर्ती पर से सभी शेतानों खात्मा करना था पिंगी और जिंग की अपनी शक्तियों से जिंग शांग मंदिर पर टे कर देती है लेकिन माश्टर की शक्तिया काफी जादा होती है इसलिए अपने मंत्रों से टेंपल को चारोर से प्रोटेट कर लेते हैं और अपनी सारी शेतान पेगोडा में बंद करने कोशिश करने लग लेकिन उसे पहले वो अपने बच्चे को जिंकी को दे देती है और उसे कहती है कि से बंटी को स्वाप देना पिंकी लीशेंग पेगोडा में केद हो जाती है लेकिन उसका एक रिबिन जिंकी के पास रह जाता है जिंकी कफी उदास हो जाती है माश्टर बंटी को लेकर जिंकी के पास आते हैं जिंकी माश्टरों कहते हैं कि तुम दर्म के नाम पर हमेशा हमें परशान करते रहते हो जबकि हम डेमन ने किसी ओ कुछ भी नुकसान नहीं पहुचाया है तो मास्टर उसे कहते हैं कि मैं दर्म की रक्षा कर रहा हूँ तो जिंकी उसे कहते हैं कि तुम्हारे पास लोट बुद्दा की शक्तिया है इसलिए तुम हमेशा हमें नुकसान पहुचाते हो तो मास्टर उसे कहते हैं कि तुम यहाँ से चली जाओ मैं तुम्हें नहीं मारता ये कहकर माश्टर gods वाँ से जाने लगता है तो जिंकी बंटी को बच्चा सोपकर माश्टर पर अठेक करने लगती है ये देखकर माश्टर जिंकी को अपने मंत्रों की मदर से पकर लेते हैं और उसे पुनरजनम से पेले की दुनिया निर्वाना में बेजने कोशिश करते हैं। लेकिन जैसे ही मास्टर अपने मंत्रों का इस्तमार करते हैं, तो जिंकी के अंदर से अजीव सी ग्रीन एनरजी निकलने लगती है, जो उसे कहीं ले जाती है, ये देखकर मास्टर बहुत हिरान हो जाते हैं। फिरा में दिखाया जाता है कि जब जिंकी क्या खुलती है, तो ओ देखती है कि ओ सीटी में पहुँच गई है, लेकिन वहां आसपास कोई नहीं होता, जिससे उसे लगता है कि वो भी लिशेंग पेगोडा के अंदर आ गई है, इसलिए अपनी शिष्टर को आवाज लगाने लगती है, लेकिन तब ही वहां एक बड़ा सा राक्षस उसकी तरफ आने लगता है, जिंकी उस राक्षस पर अपनी पावर से अटेक करने कोशिश करती है, लेकिन वह देखती है कि उसकी पावर चली गई है, और वो एक नॉर्मल इंसान बन गई है, राक्षस जिंकी पर अटेक कर देता है, यह देखर जिंकी किसी तरह से बचकर वहां से भागने लगती है, लेकिन वह राक्षस अभी भी उसके पीछे होता है, भागते भागते जिंकी को एक लड़की दिखाई देती है, जो जिंकी को उससे बचाने के लिए उस राक्षस पर गोली चलाती है, लेकिन और राक्षस उन गोल्यों के वार से बच जाता है यह देखकर वो दोनों वहाँ से भागने लगते हैं लेकिन और दोनों एक पार्किंग लोट में जाकर फ़स जाते हैं वो राक्षस उनने माणने के लिए उन पर अटेक करने लगता है लेकिन तभी वहाँ एक मास्क वाला आदमी उस राक्षस के उपर दो तिन गाड़िया गिरा देता है जिससे वो राक्षस उन गाड़ियों के अंदर दब जाता है और वो मास्क वाला आदमी जिंकी और उस लड़की को बचा कर वहाँ से निकल जाता है वो उने एक सेव जगे पर छोड़ देता है तब ही जिंकी आसमान में इसनेका इस्टेचू देखती है तब ही वो लड़की जिंकी को बताती है कि मेरा नाम सोफी है फिर सोफी उसे एक घर में लेकर जाती है जहाँ जिंकी सोफी से प्मूसती है कि जिस लड़के ने हमें बच जाया था, वो कौन था, तो सोफी उसे बताती है कि वो बस एक आम लड़का था, जो खुद को हीरो समझता है, फिस सोफी उसे एक सिक्रेट बिल्डिंग में लेकर जाती है, जिसे एक उक्टोपस प्रोटेट कर रहा था, जिनकी जब उसके अंदर जाती है, तो वो देखती है कि वहाँ बहुत सारे मोंश्टर और इंसान मुझूद होते है, तो सोफी उसे बताती है कि यह उक्टोपस का एरिया है, जो हमें बहार के सारे मोंश्टर से प्रोटेट करके रखता है, और इसके बदले में हम उसे खाना देते हैं, फिस सोफी जिनकी से बूसती है कि तुम क करना चाहते हैं, इसका मदलब यह होता है कि यह ना तो स्वर्ग लोग होता है और ना ही नर्क लोग, फिर सोफी उसे ये भी बताती है कि यहां सभी डाइनिस्टी के इंसान और मोंश्टर रहते हैं, और में भी यहां दो मेने पेले ही आई थी, फिर उसे अपने रूमें ल लाना सीख जाती है तभी एक दिन अचानक बूल हेड मोंश्टर का लीडर वीलियम अपने सभी मोंश्टर के साथ उस बिल्डिंग पर कबज़ा करने के लिए आ जाता है जिसमें जिंकी और सोफी रहा करते थे क्योंकि उन्हें कहीं से खबर मिल गई थी किस बिल्डिंग में और डेमन चीपे हुए हैं ये देकर सोफी और जिंकी अपना समान लेकर वहां से निकलने लगते हैं तभी बूल हेड मोंश्टर उस बिल्डिंग के अंदर गुसाते हैं और उस उक्टोबस को भी पकड़ लेते हैं ये देकर जिंकी और सोफी उनसे बचने के लिए रूप पर रखी अपनी बाइक से बागने कोशिश करती हैं लेकिन कुछ मोंश्टर उन्हें देख लेते हैं और उन्हें मारने के लिए उनके पीछे पर जाते हैं और उनकी बाइक पर अटेकर देते हैं जिससे जिंकी और सोफी उन दोनों गेंग के बीच में जाकर गिरते हैं साइमन जिंकी को बचा लेता है तब हमें यहां यह भी पता चलता है क्यों मास्क ऑला आदमी जिंकी पर नचर रख रहा होता है दोनों गेंग के लीडर फायट का एलान करते हैं तब ही वहां चानक बहुत तेज तूफान चलने लगता है और उस तूफान के बीच में से ग्री साइमन वहां आकर जिंकी को बचा कर अपने साथ ले जाता है फिर हमें साइमन की गेंग को दिखाया जाता है जिसके बहुत से राक्षस गाये लोग गहे थे इसलिए कुछ राक्षस साइमन को कहते हैं कि पहले ग्रीन क्रियेचर मैने में सीव एक बार आया करते थे लेकिन कहती है कि अगर साइमन नहीं होता तो तुम में से कोई भी जिंदा नहीं होता क्योंकि साइमन नहीं तुम्हें उन राक्षसों से बचाया था तब ही एक डेमन गर्ल जिंकी पर अटेक करने लगती है क्योंकि उसे लगता था कि वो कमजोर इंसान है लेकिन जिंकी उस डेमन मार्केट जाकर फ्यूल लेकर आ जाओंगा फिर अगली सुबह साइमन जिंकी के साथ ओल्गूड मार्केट की तरब निकल जाता है तबी रास्ते में कुछ डेमन उन पर अटेक करने लगते हैं ये देखकर साइमन जिंकी को ड्रायो करने हो गेता है और उखुद उन डेमन से लडने लगता है लेकिन उन डेमन की संक्या काफी जादा होती है इसलिए साइमन फुल स्पीड में कार चला कर वहां से निकलने लगता है वो दिरे दिरे सभी मोश्टर से बचकर ओल्गूड मार्केट की सीमा में पहुंच आते हैं और डेमन उनका कुछ नहीं बिगार पात तो देखते हैं कि वहां पेले से इबोस से मोश्टर शोपिंग कर रहे थे साथ ही वहां पर वो मास्क वाला आदनी भी होता है जो वहीं पर काम क्या करता था तब ही वहां उस मार्केट के ओनर भी आ जाती है जो और कोई नहीं बलकि वही डेमन फॉक्स थी जिनकी उस डेमन है उनके पास अपने याद करने वालों की कोई एक नएक चीज जरूर है जिससे वो बहुत ज़्यादा अटेजड हैं जैसे कि तुम्हारे पास तुम्हारी बहन का रीबिन है तो जिनकी उस डेमन फॉक्स से पूछती है कि मैं इस जगे से कैसे निकल सकती हूँ तो डेमन फ यादे मिट जाएगी जिससे तुम बहुत ज़्यादा अटेजड थे इसलिए इस पानी में कूदने की इमत बहुत ही कम लोग कर बाते हैं यह सुनने के बाद वो मासकौला अदमी अपने पास रखी विसल को पकड़ कर ताला में देखता है तो उसे कुछ दिखाए नहीं द बूल जाए इसलिए वो उस पानी में नहीं कूदती और उस साइमन के साथ फ्यूर लेकर वहाँ से निकलने लगती है लेकिन तभी वो ग्रीन क्रियेचर वापस आकर उन पर हमला करने लगते हैं यह देखकर वो सभी मार्केट के अंदर भागने लगते हैं तभी फोक्स डे के पास जाने लगती है लेकिन वहाँ आने से पेले एक डेमन को उन ग्रीन क्रियेचर ने बायट कर लिया था इसलिए वो भी एक ग्रीन क्रियेचर में बदल जाता है और वहाँ सभी पर अटेक करने लगता है यह देखकर सभी वहाँ से भागने लगते हैं लेकिन वो ग्री साइमन अपनी तलवार से उस Green Keyato के सर को अलग कर देता है जिससे ओальную Gold Cherry मर जाता हे साइमन सभी को बताता है इन घृंड क्रिएचर को सिर्फ सर काट करीब मारा जा सकता है जिंकी साइमन को कहती है कि हमें इस मास्क वाले आदमी को भी हमारे साथ लेकर चलना चाहिए क्योंकि इसने मेरी जान बचाई थी तो साइमन भी उसकी बाद माल लेता है फिर हो तिनों साइमन के इलाके में पहुंसते है लेकिन साइमन को वहाँ कुछ अजीब लगता है इसलिए एक खूफया रास्ते से उन्हें अंदर लेकर जाता है जहां वो देखते हैं कि वीलियम की पूरी गेंग ने साइमन के सभी लोगों को मार दिया है और उनके इलाके पर कबजा कर लिया है यह देखर साइमन जिनकी और उस नकाव वाले आदमी को लेकर वहाँ से निकल जाता है लेकिन तब ही ओ ग्रीन क्रियाचर वापस से शेहर पर हमला करने के लिए आ जाते है यह देखर साइमन उन्हें एक टरनल से लेकर वहाँ से भागने कोशिश करता है लेकिन वहाँ से भागते हुए उस मास्क वाले आदमी का पेर एक ट्रेन के अंदर फस जाता है जिंकी यह देखकर साइमन को भी उसकी मदद करने हो गेती है लेकिन साइमन जब देखता है कि ग्रीन क्रियेचर उनके बहुत करीब आ गए है तो साइमन जिंकी को समझाता है कि हमें इसे यह छोड़ कर जाना होगा नहीं तो ग्रीन क्रियेचर हमें भी अपने जैसा बना देंगे लेकिन जिंकी साइमन की बात नहीं सुनती और मास्क वाले आदमी की मदद करने लगती है यह देकर साइमन अकेला ही वहाँ से आगे निकल जाता है और उस टेनल का गेट भी अंदर से लो कर देता है यह देकर जिंकी उसे रोपने कोशिश करती है लेकिन साइमन उसकी बात नहीं सुनता इससे जिंकी को लगता है कि सभी आदमी एक जैसे ही होते हैं जो मसीवत में हमें अकेला छोड़ देते हैं इससे हो काफी हट हो जाती है और उस खुद को ग्रीन क्रियेचर के हवाले करने लगती है यह देखकर हो मास्क अला आदमी अपना मास्क उतार देता है जिसका चेरा बिल्कुल पिंकी जैसा था यह देखकर जिनकी उस ग्रीन क्रियेचर के सर को दर से अलग कर देती है फिरो अपनी पूरी ताकत लगाकर मास्क उतार आदमी को बहार निकाल लेती है और उस चैनल का गेट तोड़कर आगे बढ़ जाती है जहां वो एक किलिफ पर पहुंसते है जिनकी उस मास्क उला आदमी से कहती है कि अगर तुम मेरी बहन हो तो तुम लीशेंग पेगोडा से कैसे बच गई और तुम आदमी के शेर में कैसे हो तो रिपलाई में मास्क उला आदमी कहता है कि मुझे कुछ यान नहीं है बस मुझे इतना पता है कि जब मेरा एक्सिडेंट हुआ था तो मैंने खुद को यहाँ पाया था और मुझे तो ये भी नहीं बता कि ये विसल मेरे पास क्यों है फिर जिंक्यों से बताती है कि मेरी बेहन जिस आदमी से प्यार करती थी उसका दिल बहुत बढ़ा था लेकिन उसका शेह उतना ही कमजोर था इसलिए मैंने तभी फयसला किया था कि मैसी वेसे ही वेक्ती से प्यार करूंगी जो मुसीबत मेरे रक्षा कर सके और जब मैं साइमन से मिली तो मुझे लगा कि हो मेरे रक्षा कर सकता है लेकिन उसने भी मुझे मुसीबत के वक्त अकेला छोड़ दिया इसलिए मेरी शिष्टा सही थी कि प्यार में तागत माईने नहीं रखती बस ये माईने रखता है कि सामने वाले का दिल अच्छा होना चाहिए तो फिर जिंक उस मासक ओला आदमी से पूंचती है कि जब मैं यहां आई थी तो तुमने मुझे उस राक्षट से क्यों बचाया था तो रिपलाई में वो कहता है कि बस मेरे मन ने कहा कि मुझे तुम्हें बचाना चाहिए और मुझे ऐसा लगा जैसे मैं तुम्हें जानता हूँ इससे जिंकी भी बहुत खुश होती है क्योंकि वो भी उस मासक ओला आदमी को पसंद करने लगी थी फिर और दोनों साथ में उस फॉक्स डीमन के ठिकाने की तरब निकल जाते है क्योंकि वो मासक ओला आदमी जिंके को बताता है क्यों फॉक्स डीमन अपनी मर्जी से यहां से बाहर आ जा सकती है क्योंकि वो एक बिजनेस हुमन है जो अपना फाइदा देखने पर हमें यहां से बाहर निकल सकती है इसलिए और दोनों उस फोक्स डीमन के पास बहुंचते हैं और उस चैसुर विले से बाहर निकलने के दूसरे रास्ते के बारे में पूचते हैं तो फोक्स डीमन उन्हें बताती है कि एक दूसरा रास्ता भी है जिसने तुम अपनी आदों को बुलाए बगेर भी यहां से बाहर जा सकते हो लेकिन उसके लिए तुमें अपने अटेज्मेंट का कुछ इससा मुझे देना होगा क्योंकि उससे एक खास तरह का फ्यूल बनता है फिर उन्हें तालाब के पास लेकर जाती है जहां जिंकी देखती है कि साइमन भी वहीं होता है जिसने भी यहां से निकलने के लिए डिमन फॉक्स के साथ पहले से डील कर ली थी इसलिए फॉक्स डिमन साइमन की कुछ यादों को अपने पास रग लेती है ताकि उससे फ्यूल बना सके फिर जिंकी और वह मास काला आदमी भी इसके लिए त्यार हो जाते है तो फॉक्स डिमन उन्हें बताती है कि असूर विले में एक बहुत बड़ा स्नेक का स्टेचू है जिसकी पूँच सर से कुछी दूरी पर है और एक समयसा आता है जब उस स्नेकी पूँच और सर के बीच में एक ब्रीज बन जाता है उस वक्ती तुम्हें उस साब के मूँ में कूदना है जिससे ही तुम असूर विले से बहार निकल सकते हो लेकिन एक प्रोब्लम यह है कि उस स्टेचू पर ही वही ग्रीन क्रेचर रहते हैं फिरो फॉक्स डिमन जिंकी के हाथ में एक टोकन पकड़ा कर उसके कान में कुछ सिग्रेट बात बताती है तबिया में दिखाया जाता है कि वीलेम अपनी पूरी सेना के साथ और गुड मार्केट पर कपजा करने के लिए आगे बढ़ रहा होता है फॉक्स डिमन के सेनिक जब यह देखते हैं तो फॉरन फॉक्स डिमन को इसके बारे में बताते हैं यह सुनते ही फॉक्स डिमन वीलियम के उपर अटेक करवाने लगती है और अपने मार्केट को चारों और से एक बहुत बड़ी चेन से कवर कर देती है लेकिन वीलियम पूरी प्लेनिंग के साथ आया था इसलिए उस चेन को काट कर अंदर गुज जाता है तो फॉक्स डिमन उन दोनों के साथ वापस उस तलाव के किनारे आ जाती है जहां अब साइमन भी होश में आ गया था तो फॉक्स डिमन उसे बताती है कि वीलियम हम पर अटेक करने के लिए आ रहा है तो साइमन को कुछ समद नहीं आता क्यों इसा क्यों कर रहा है क्योंकि उसने उसकी पूरी गेंग को भी खत्म कर दिया था तो फॉक्स डिमन उसे बताती है कि वीलियम पर कब जा करना चाता है तब ही वीलियम अपने सेनिकों के साथ वहाँ पहुंझ जाता है तो साइमन भी तलवार लेकर उसका सामना करने के लिए तैयार हो जाता है और वो जिंके से माफी मांगता है फिर वो वीलियम पर अटेक करने लगता है लेकिन वीलियम बहुत ताकतर होता है इसलिए वो साइमन की तलवार तोड़ देता है लेकिन साइमन कैसे ना कैसे करके अपनी टूटी हुई तलवार को वीलियम के सीने में बढ़ देता है लेकिन वीलियम को कुछ नहीं होता क्योंक विल्यम से मास्क लेकर अपने चेरे पर लगा रखा था, क्योंकि उस दिन जब जिंकी ने तालाब में पिंकी की तज़ीर देखी थी, तो उस मास्क काले आदमी ने भी देख लिया था, कि जिंकी पिंकी से कितनी ज़्यादा अटेजड है इसलिए उसने अपने फेस को उस मुखटे की मदद से पिंकी के जैसा कर लिया था क्योंकि उए खास तरह का मास्क था जो अपने सोचने के हिसाब से चाहे जिस फेस में चेंज हो सकता था और इसकी स्मेल काफी अलग थी जिसकी वज़े से वीलियम उन तक पहुछ पाया था ये सुनकर जिंकी को काफी गुसा आता है क्यों उसकी बहर नहीं है फिर वीलियम उस मासक आला आदमी को मासक वापस देता है और उसे कहता है कि तुम चाहे जो बन सकते हो चाहे तो तुम हमारी तरह मोंश्टर बन सकते हो या फिर नॉर्मल इंसान लेकिन हो मास्क वाला अदमी वापस से पिंकी के फेस में या जाता है क्योंकि हो जिंकी को पसंद करता था ये देखकर वीलियम को काफी गुसा आ जाता है फिर वीलियम के राक्षियस फोक्स दीमन पर अटेक करने लगते हैं लेकिन फोक्स दीमन उस तरह में कोच जाती है और अपने असली रूप यानि के एक बड़ी सी फोक्स में चेंज हो जाती है फिर उस पानी का टोनेडो बनाकर सभी पर डालने लगती है जिससे हो सभी मोंस्टर एक एक करके असुर विले से बहार निकल रहे थे साथ ही वीलियम भी उस पानी के अंदर डूप जाता है लेकिन फोक्स दीमन मासक वाले आदमी और जिंकी को एक बोड़ दे देती है और उन्हें सेवली बहार निकल देती है जिससे हो मासक वाला आदमी और जिंकी बेहते हुए किनारे पर पहुंच आते हैं जहां जिंकी उस मासक वाला आदमी से पूछती है कि तुम मुझे सच सच बताओ कि तुम कौन हो तो मास्क वाला अन्यों से बताता है कि जब मेरी पहली बार यहां आँख खुली थी तो मुझे कुछ भी यान नहीं था लेकिन मुझे पहली नजर में तुमसे प्यार हो गया था लेकिन तुम्हें तो सीव इश्ट्रोंग मेनी पसंद है इसलिए मैंने उस जादूई मास्क से तुम्हारी बेहन का चेहरा बना लिया था ताकि मैं तुम्हारे और करीब आ सकूँ यह सुनकर जिंक्यू से कहती है कि मैं गलत थी जो मैं इस्ट्रोंग मेन का इंतिजार कर रही थी लेकिन अब मैं समझ गई हूँ कि मुझे खुद को इस्ट्रोंग बनाना चाहिए था और अब मैं सुर्विले से बाहर जाकर मास्टर को मार दूंगी फिरो दोनों उस इस्टेचू की तरफ बढ़ने लगते हैं वहीं हमें दिखाया जाता है कि वीलियम अपने कवच की वज़े से बच गया था लेकिन उसके सभी मौश्टर मारे गए थे इसलिए वो उस मास्क की सम की आवास सुनाई देती है जो कि एक हजीब सी बस होती है जिंकि उस बस ड्राइवर को फोक्स डिवन दोरा दिया हुआ टिकेट दिखाती है जिस्से हो बस ड्राइवर उन दोनों को अंदर आने देती है फिरो बस ड्राइवर उन्हें ग्रीन टनल का रास्ता बताती है और क्यों टरनल और कहीं नहीं बल्कि उसी बस में था फिर जिंक्यूस मास्कॉल आदमी को बाहर चोड़कर उस टरनल में जाती है और तभी वो अचानक बाहर आ जाती है तो मास्कॉल आदमी जिंक्यूसे पूंसता है कि तुमने अंदर क्या देखा तो जिंक्यूसे बताती है कि म मास्टर से लड़ाई की थी इससे वो समझ जाते हैं कि उस टेनल के अंदर का एक गंटा बाग एक सेकंड से भी कम है तो जिंकी फिर से उस टेनल के अंदर जाती है जहां मास्टर जिंकी को बताते हैं कि मैंने इवीलियम को असुर विले में बेजा था ताकि वो सभी डीमन और बात नहीं सुनी और उसने पूरे असुरी ले पर कबजा करने के लिए अपनी ही एक गेंग बना ली ये सुनकर जिंकी को गुसा आ जाता है क्योंकि वो पुनरजनम नहीं लेना चाहती थी इसलिए अपनी ताकत का इस्तमाल करके मास्टर को मारने कोशिश करती है लेकिन काफे ज्यादा ताकतवर थी इसलिए और बार बार जिंकी को हरा दे रहे थी जिंकी को टनल में लड़ाई करते करते काफी साल गुजर जाते हैं लेकिन टनल से बाहर अभी भी कुछी गंटे बीते थी मगए जिंकी अभी भी मास्टर को हरा नहीं पाई थी वहीं दूसी तर पर असंटेंब azze जाते हैं आब जिंकी उस टनल से बहार आ जाती हैं तबही आचानक उस बस का भी एक्सिय्डेंट हो जाता है तब ही हो देखते हैं कि उस साफ का इस्टेचू ग्लो कर रहा है और सारे पेड़ और पोदे मिलकर पूछ और मुझे बीज बिरिज बनाने लगते हैं ये देखकर वो बस ड्राइवर उन्हें कहती है कि अब तुम असुर विले से बहार निकल सकते हो तो दोनों उस टेर्ड की तरफ बढ़ने लगते हैं वहीं अब वीलियम की भी सारी शक्तियां चली गई थी इसलिए अब वो भी असुर विले से बहार निकलने का डिसाइड करता है जिंकी और मासक अला आदमी दोनों आगे बढ़ने लगते हैं जहां रास्ते में जिंकी उस मासक अला आदमी से कहती है कि मैं यहां से बहार निकल कर अपनी शिश्टर को डूनोंगी और तुम अपने उस खास परसन को डूनना तब ही ओ देखते हैं कि वहां सबी ग्रीन क्रियेचर सुए हुए हैं इसलिए ओ बिना कोई आवाज किये वहां से आगे बढ़ने लगते हैं लेकिन तब ही ओ देखते हैं कि वीलियम भी उनकी तरफ ही आ रहा है यह देखकर ओ बहुत ही स्पीड में आगे बढ़ने लगते हैं लेकिन तब ही अचानक वो सारे ग्रीन क्रियेचर जागरत हो जाते हैं और उन तीनों को रोकने के लिए उनकी तरफ बढ़ने लगते हैं यह देखकर उन तीनों वहां से भागने लगते हैं लेकिन एक ग्रीन क्रियेचर वीलियम को बाइट कर लेता है जिससे वीलियम दिरे दिरे green creature में बदलने लगता है जिससे वो और तेजी से उस साहब के मुश की तरफ जाने कोशिश करता है वहीं जिनकी और हो मास कॉला आदमी साहद में उस साहब के मुश की तरफ जंप लगा देते है लेगिन तभी वीलियम उन दोनों को पकड़ लेता है, क्योंकि वो पूरी तरीके से ग्रीन क्रियेचर में चेंज हो चुका था, जिससे हो तीनों नीचे गिरने लगते हैं, तभी वो मास्क अला आदमी वीलियम को उसे काटने देता है, जिससे हो मास्क अला आदमी मोका पाकर वीलियम को जान से मार देता है फिरो मासक अला आदमी और जिंकी साथ में नीचे गिरने लगते हैं जिंकी काफी सेड हो जाती है तब ही ग्रीन क्रियेचर बनने की वज़े से उस मासक अला आदमी के पर निकल आते हैं और वो फुल स्पीड में जिंकी को लेकर उपर बढ़ने लगता है क्योंकि अभी तक उसका सर ग्रीन क्रियेचर में चेंड नहीं हुआ था और वो किसी भी हाल में जिंकी को बाहर बेजना चाहता था वो फुल स्पीड में उस रोशनी के पांस जाकर जिंकी को उस रोशनी में फेंक देता है लेकिन जिंकी उस मासक अला आदमी के बिना बाहर नहीं जाना चाहती थी इसलिए उसका हाथ नहीं चोड़ती तो मास्कॉल आदमी उसे कहता है कि मैं तुम्हारे साथ बाहर नहीं चल सकता ये कहते हैं उपूरी तरीके से खत्म होने लगता है क्योंकि ग्रीन क्रियेचर उस रोशनी के दूसी तरब नहीं चाह सकते थे जिनके इससे काफी दुख्यों जाती है जिससे उस मास्कॉल आदमी की विसल भी अलग हो जाती है लेकिन जिनके उस विसल को पकड़ लेती है फिरा में दिखाये जाता है कि जिनकी वापस असली दुनिया में आ जाती है मगर उसे कुछ समण नहीं आता कि उसकी बहन कहां पर है तब ही वो एक दिन विसल की आवाज सुनकर उसकी तरफ जाती है तो वो वहाँ दूर लीशेंग पेगोड़ा को देखकर बहुत हरान होती है तो बासुरी बजाते वे बुजूर का अदमी उसे बताते है कि लीशेंग पेगोड़ा असली नहीं है क्योंकि ये तो कहीं सालों पेले गिर गया था लेकिन फिर इससे अब वापस बना कर वहाँ एक म्यूजियम बना दिया गया है जहां तुम जाकर वहां रखी पुरानी चीजों को देख सकती हो तो फिर जिंकी उस म्यूजियम के अंदर जाती है तो उसे अपनी बेहन की वही हैरपिन मिलती है जो माश्टर से लड़ते वक्त टूट गई थी उस हैरपिन को देखकर जिंकी कहवी ज़्यादा गबना जाती है और उस हैरपिन को बहार लाकर उसे जोडने लगती है लेकिन उस हैरपिन का एक इस्सा गायब था तब यूसे उस मासकॉला आदमी के विसल से उस हेरपिन का आखरी टूड़ा मिलता है जिसे जोडते ही वो हेरपिन पेले जैसी हो जाती है इससे जिंकी समझ जाती है क्यों मासकॉला आदमी और कोई नहीं बलकि उसकी बेहन पिंकी थी जो पेले ही लीशेंग पेगोड़ा से असुर विले में पहुँच गई थी लेकिन वो काफी बार सर्वाइव ना कर पाने के कारण बार बार मर रही थी लेकिन उसे मुक्ति नहीं मिली क्योंकि वो जिंकी से काफी ज़्यादा अटेज्ड थी लेकिन जब उसका जन्म मास्क वाले आदनी के रूप में हुआ था तो जब वो असुर विले में पहुची तो उसे कुछ याद नहीं था लेकिन वो जिंकी से अटेज्ड में सुस कर रही थी इसलिए उसने जिंकी को भी हर बार बचाया और एंड में भी उसने जिंकी को अपनी जान पर खेल कर असुर विले से बहा निकाला इससे जिंकी काफी एमोशनल हो जाती है तब यो हेर पिन ग्लो करने लगती है और पिंकी के आदमा वापस से पुनर जनम ले लेती है और यहीं पर यह मूवी एंड हो जाती है और गाइस अगर आपने अभी तक वाइट इसने का फर्ष्ट बार नहीं देखा तो आप आई बटन पर किलिए